जो जो भी गुरु का स्रणम गया आज उनको जीवन कल्यान करता रहता बीन गुरु सुगदेव स्वामी जेसा जो भीना गुरु बैकुंड गया तो वहां से उनकभी पचा उड़ों पड़ों कि गर्ब योगे स्वर गुरु बीना एसा चली सुगया सुगदेव हो और जिन खवी बैकुंड से पचा भेरिया फेर दिया सुगदेव धन गुरु दाता देवता जिन समरण नाम लखाया और गुरु महिमा पल पल वर्णू मारा प्राक्चित छणमन साया देखों जब से जीवन मां हमके गुरु मिल तब से ही हमारों जीवन है अन्यता जीवन नहीं है एक बार एक बहु अपनी सुस्राल मों प्रवेश करे तो वो कोई गुरु मों की घराणा की थी तो जैसे ही अपनी सुस्राल अवज और पतिदेव से पुछी, सासुजी से पुछी, ससुरु जी से पूछी तो उसी समय सब न अपनों अपनों एक संख्षे पतायों वो के पतिदेव ने कही जाए कि हमना वी गुरु महाराज से गुरु देख्षा लिये जी शासुजी न भी कई लेकिन ससुर जी न गुरु दिख्चा नहीं दिए उसी समय एक महात्माजी योग से उस घर प्रवेश अरज तो वो लाड़ली बहु उस महात्माजी को बड़ो सम्मान देश क्योंकि जो गुरुमुखी बहन रहती हैं तो उसके घर कोई साधू संत आते हैं कोई अधिती आते हैं तो बहुत हर दैसे सम्म और सागत करती हैं और देखो आपका गाउं हो या आपको नगर या आपको घर कदी साधू संत थेती आव तो सेवा करना में कभी अपन पछी नहीं देनूं चाहिए कि संतों की सेवा आपके जीवन में बहुत बड़ा पुन्य प्राप्त कर सकता है बहुत बड़ा पुन्य का यह चैग करी लेव कोटी गोटी धाम क्रोज मंदीर पूजा अगरत वुकवास करा और कदी अथिति साधू संत सिक्की सेवा नहीं करा तो हमारों कोई ब्रत वुकवास पूजा पार्ट यह सार्थक नहीं होना होई क्यों नि कि सेवा का एक पुर्ण महित्मधी हुआ हमा काम तब लग सारा काचा को तो आज उसी समय एक मात्मा जी जैसा ही उगर प्रवेश कर तो बहु पुछन लगी कि माराज सरी बड़ी दया हुई आपको आगमन हुए और हम बड़ा प्रशन हुए आज बड़ी नौनी तनमंदन से सेवा करना लगी उस बहु न मात्मा जी से कह माराज सरी इस घर की में बहुं यह मेरी सांस है मेरे ससूर जी और यह मेरे पती देव लेकिन मेरी आयु साथ वर्स की हुई है और मेरे पती देव के आयू पाच वर्स की हुई है और मेरे ससूर जी का जन्म ही नहीं हुआ है तो मातमा जिए बड़ा धर्म संक्त मां बढ़ीगा क्या रहे बात कहीं तो सबसे पती से भी स्व चोटी और यह सब से ज्यादा उमर बताव और एकहसे चोटी सासू को कज और और पिर उकह चोटो पती दें-चलो वहाँ तक तो सिमित पती जोटोगा पर वो भी पाच वर्स को और बोले ससूर जी का जन्मई ही नहीं हुआ तो मात्मा जी बड़ा धर्म संक्र्ट में बढ़ी गावन आप बात कैसी कर रहे हैं मुझी वद्लाओ तो सरे कि आपके ससूर जी का जन्म हां महाराज जरी मेरे ससूर जी का जन्म ही नहीं हुआ और मेरी सांस की साथ वर्स की और मेरे पती दिव की पांच वर्स की और ससूर जी को जन्म ही लिया तो मात्मा जी बड़ा धर्म संकट में बढ़ी गा पुछना लगया कि बेटी लाडली बहू पहले मकर ये बता कि आपके बात कहूं परिपूर्ण समझी नहीं पायो क्या बात कही का महाराज जी आप इनको मेरे ससूर जी का भी तक जन्म नहीं हुआ है तो उसी समय महात्मा जी उस बहुत से पुछना लगया कि बेटा पहले ये बता कि थारा ससूर जी को जन्म कैसों नहीं हुए हो और आप भी मुझे भारवर्स से जादा आयू की लग रही हो आपकी सांस के आयू भी बहुत कम बताई आपने और आपके पती के भी तो ये बात क्या है मात्मा जी भी एक साधारण तो विचारू देखनू कोई कोई साधू साधाभीर साधू बनना सरले लेकिन साधू होना कटीन साध कवाण्या सोयला सू मतीना आवे हाथ साजन भोजन तो सब मिले पर एक न मिले रगुनाद तुम आव खाली हाथ में कुबड़ी लिन पेटों वादीन कमंडर्ण तरीन अलक निरंजन जै माराज जै सिंगाजी की जै ओकार जी की जै सिताराम नर्मदे आर करीन निकड़ो तो जंता जनार जंतो मानग वत्तन का वो भावुचे लेकिन सादू ता भी कुछ होनो जाएजे या सादू न सादों नी रहनू उका अंदर कुछ सादू ता भी होनो जाएजे देखो सादू बनना सरल बात है लेकिन सादू होना ही कटीन बात है आज सिंगाजी बावा सादू बणयानी सादू हुईगा दुनी वाला बावा साधू बन्यानी साधू हुईगा लूला बावा साधू बन्यानी साधू हुईगा सियाराम बावा साधू बनेनी इस साधू हो गए पुखारदाज बावा साधू बन्यानी साधू हुईगा आज उनके जोत्म म्धिलर राइब कि आ है LGBT तूर do publicола कि हम सादू तुर सादा गुञान देखो ती एक सादू के खुब घ्ञान हों हो और कि अपने आपको कोई घ्न आना है का देखनों कर निक गुशे याने नाना प्रकार से उसको अपने आपका भूद नहीं वो साधू नहीं वो खली सदा स्थ तो क्यों नी हो कि हम साधू याने कोई भी संथ वक्त हम सभी से निविदन करा लेकिन सादू को जादा से जादा भक्ती बढ़ाने की जर्वत है अभिमान बढ़ाने की नहीं अडंबर बढ़ाने की नहीं हम जीवन मां कभी भी भक्ती का बढ़ावा कभी अडंबर नहीं बढ़ावा और जिन्न जिन्न अडंबर बढ़ाया तो वो कहीं एक दिन एक दिन व जरूर अडबईगा तो क्यों नी हो कि हम जीवन में भक्ति को बढ़ाए अडंबर न बढ़ाए तो ही हमारा जीवन सार्थक हो तो आज उत बड़ा निर्मल जादू था उसी समय जेसा ही जाज और वो बहु न प्रश्न करियो तो माराज सरी धर्म संकट मों पड़ीगा देख संत भक्त को दर्जों मिले और संत के वानिता पड़ी होती है उसको कोई समझ नहीं पाता संत वानित पड़ी और छट पड़ लखे जाए और जो जट पड लखी ले तो का जीवन की सारी खटकटई मेटी जाए जीवन की सारी खटकटई विटी जाए तो उसी समय उस बहु महाराज सरे के देवी आप ही मुझे बताओ क्या आपके ससुर्जी का जन्म नहीं हुआ तो उसी समय उस बहु न उस महाराज के कही कि महाराज सरे मेरी आईू बारह वर्स की इसका मतलब मैंने जीवन काल में गुरु दिक्षा लिये तो गुरु दिक्षा लेने को गुरु मंत्र लेने को गुरु ग्यान अपनाने को मुझे बारह वर्स हुए है मेरी सांस ने गुरू मंत्र गुरू ग्यान लिया तुषको साथ वर्स हुए साथ वर्स से जो आयू उपर की थी वो सब अकारत गई मात्र साथ वर्स कि आयू मेरी सांस ने हर सांस में सुम्रण भजन किया तो मात्र उसकी आयू खली साथ वर्स किये और मेरे पती देव ने इस पंच भोतिक सुन्दर काया पाई और इसी में उनको उबदेश गुरु मंद्र लेने को पाच वर्स हुए है पाच वर्स से पहले जो विती भी आयू उनकी कोई आयू नहीं थी तो पाच वर्स से जिनोंने गुरु किया तब से ही उसके जीवन की आयू सुरू हुई और मेरे पती देव अभी गुरु दिक्षा से बंचीत हैं तो जिसका जीवन में गुरु नहीं होता है तो उसके कोई आयू नहीं होती जिस दिन से जीवन में गुरु मिली जाय वो दिन से ही हमारा जीवन की रुपरे का श tąरू उया तो आज क्यों नहीं हो कि गुरू एक बोहत कि आज हमारा जीवन क से पहुचे सकते है कि गुरू शिष्ष का उपर एक पुर्ण रुख से क्रपा कर गुरू देव गुरू देव गुरू तो देव हैं लेव नहीं गुरू देव गुरू तो खली देना को काम कर गुरू लेना को काम निदेखो गुरू लालची और गुरू लोभी लालची जेला तो फिर क्यों न हुँ नरक में ठेला मठेला गुरू भी ऐसा सिस ऐसा चाहिए कि गुरू को सकू'll क देदे पर गुरू भी ऐसा चाहिए कि सिस्से कुछ नले तो ही गरू और शिस की पढ़ाले चाहिए तो आज जब तक जीवन में हम गुरु ज्ञान असिल नहीं करा देखो गुरु दिक्ष लेनों अच्छी बात चे पर गुरु को कदी स्रद्धा भाव से मान ले ये भी जीवन में बहुत अच्छी ही बात बंदों मानना गुरु का ग्यान हसील करना ये भी आप को जीवन एक सत्मार्ग से जोड़ी सकते कुरु को जानना तो कोई विर्लान की बात है और गुरु को मानना सब भक्तों के दिल का एक भाव है और ये एक ऐसे दया उबज़ाज को प्रती एक करुछ सम्मान दें और गुरुक एक स्वाभी मान् दें तो आज क्यों ने होएक हमारों जीवन लुपकाम केली घंचित नहीं हम आज। शेम इस अंड़े बावा जो मंघंगीर बावा आवगणाथ बावा का सिस्या बिकारीनाथ बावा विकारीना afterwards गी मुच सिंघाजी वाव curry अर्जण क्योफ पृष झी मत्रिप्न कि लाओ कि टीम हैं तो आज चेंगाजी वावा को जिनको कली काल कल युक मुन चुरायद तर्म니 अवाओ फिराज्ञ देख गों सिंघाजी वावा प्रुव जन में च्रंगी रिष yön याने चारो यूग से बाबा विख्या था त्रेटा यूग में राजा दसरत का है संदान्णी होती रहे तो गुरु वसिष्ट जी के द्वारा पुत्रेश्टी यग्या करवाया हुआ तो उसी समय उस पुत्रिष्टी यग में वसिष्ट जी महाराज ने महाराज सिरी दसरजी से का कि राजन इस यग में स्रंगीर इसी आमंत्रित हो गए और वो उनके भक्ति वल्स के द्वारा ने कर से यग्यकुण में अहोती डालेगे तब ही ये यग्य भगवान प्रसन होग का प्रगट होगा और तभी ही आपकी समस्या का कुष्ण कुष्ण समाधान होगा तो आज वही स्रंगीर इसी त्रेता यूग में राजा दसरत के हां सुई भगवान राम को जल्म हो राबचरी त्रमानिस में बाबा तुलसी दास लिखे कि राम उसी समय श्रंगीर इसी का को सपल करने के लिए स्वेम वसिष्ट जी महाराज राजा दस्रस्यकज और संगी रिषी का मंत्रित कराण और वही संगी रिषी उसी यग्य का सपल कराज कि संगी रिषी वसिष्ट बोलावा फुत्र काम सुभ जग्य करावा भक्ति सहित्मों नि आउती दिने प्रगटे शिष्ट जी महाराज बिस्थि आज संगी रिषी का मंत्रित करें